जय हिंद साथियों, आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और UP POLICE के फिजिकल की तैयारी कर रहे होंगे। साथ ही साथ अपने documents की तैयारी आपने कर ली होगी। अगर नहीं की है तो इस वीडियो को देखने के बाद अपने documents की तैयारी कर लें। जो जो documents बनवाने हैं वो बनवा के रखें और जिनमें करेक्शन कराना है वो करेक्शन करा लें, क्योंकि बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा। अगर ये गलतियाँ आप करते हैं जो मैं बताऊंगा, ये गलतियां करते हैं तो आपको सिलेक्शन से बाहर भी किया जा सकता है। तो सबसे पहले बात करेंगे आपके documents की, जो जो आपको बनवाने हैं या फिर अपने पास होने चाहिए। सबसे पहले आपके पास होना चाहिए जो आपने फॉर्म अप्लाई किया था उसका प्रिंट आउट होना चाहिए, उसकी एक फ़ोटोकॉपी अपने पास रहनी चाहिए और एक आपकी DV में जमा हो जाती है, इसलिए आपके पास दो कॉपी होनी चाहिए इसकी। और दूसरा आपके पास चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए जो कि आपको बनवाना है, जो आपका किसी गजिस्ट्रेड ऑफिसर या फिर अपने ग्रामीण के ग्राम ग्रामीण से हैं आप तो अपने प्रधान से बनवाएं, अगर शहरीकरण से हैं, शहरी क्षेत्र से हैं तो आप अपना पार्षद से बनवाएं। अगर दोनों ही नहीं है तो आपके यहाँ सरपंच या मुखिया जो भी उपलब्ध है उनसे बनवाएं। अगर ये नहीं है तो आप सांसद वगैरह किसी से भी बनवा सकते हैं। तो ये आपका हो गया चरित्र प्रमाण पत्र। और आपका, आपके पास हाई स्कूल की मार्कशीट होनी चाहिए, आपके पास ट्वेल्थ की मार्कशीट, आधार कार्ड होना चाहिए। ये हाई स्कूल की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए, जो कि हाई स्कूल की मार्कशीट में आपका नाम और फादर्स का नाम है वही आपके आधार कार्ड में होना चाहिए। अगर थोड़ी भी मिस्टेक है, जैसे गैप की, कुमार की जगह पर सिंह है, या फिर डबल ई की जगह आई है, या फिर कुछ नाम में चेंज आ गया है, तो कुछ भी एडिटिंग है या फिर कह सकते हैं कुछ भी कमी है, सेम नहीं है, तो उसको एडिट करा लें। हाई स्कूल की मार्कशीट में जो नाम है वैसा ही सब Document में होना चाहिए आपका। ट्वेल्थ की मार्कशीट में भी अपना चेक कर लें। और जात और निवास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जात और निवास वही होने चाहिए जो कि आपने फॉर्म अप्लाई करते समय आपने करे थे। ऐसा नहीं करना है कि आप अभी से अप्लाई करते हैं और नए बनवा लें, क्योंकि आपका जो अप्लाई करते समय आपने डाला था क्रमांक वही आपका चेक होगा, वही होना चाहिए। और आपके जो Document हैं क्रूशियल डेट के बाद के बने नहीं होने चाहिए। अगर ऐसी गलती की है तो अपने पुराने documents अपने साथ लेके जाएं। बाकी की डिटेल Document अधिकारी बता देते हैं वहाँ पर। और जिन्होंने अगर फॉर्म अप्लाई करने की डेट के बाद बनवाए हैं वो अपने पुराने documents साथ लेके ज़रूर जाएं भाई, इस बात को ज़रूर याद रखें। अपने पासपोर्ट फ़ोटो लेके जाने हैं आठ से दस, क्योंकि पाँच से छः फ़ोटो आपके लग जाते हैं, तो अधिक लेके जाएं तो वो अच्छा है। हर चीज़ में आपको पासपोर्ट फ़ोटो मांगे जाएंगे लगाने के लिए। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो पैन कार्ड बनवा सकते हैं, और पैन कार्ड नहीं है तो बनवा सकते हैं, और पैन कार्ड है तो अच्छी बात है, वो आपका वहाँ मांगा भी जाता है अकाउंट वगैरह खुलवाने के लिए। वो document verification के बाद की प्रक्रिया है।
और आपका निवास प्रमाण पत्र मैंने बता दिया ही है, आपका उत्तर प्रदेश सरकार का बना होना चाहिए। और आपके पास अगर अन्य Document है जैसे Aadhaar card, PAN card, driving licence, तो ये अपनी documents अवश्य लेके जाएं, क्योंकि कभी-कभी कोई भी कमी होने पर आप सेकंड आईडी दिखा के अपना काम चला सकते हैं। और वहाँ पर आपके सेंटर पर जाके आपको पता करना है कि वहाँ पर एफिडेविट बनवाए जा रहे हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे सेंटरों पर एफिडेविट मांगा जाता है। जैसे कोई माइनर गलती है तो उसके लिए भी एफिडेविट मांगा जाता है, उसको सही करा के माइनर गलतियों के लिए एफिडेविट मांगा जाता है, जिससे कि आप उसको बाद में सही कराकर वहाँ जमा कर सकें। और एक और आपका एफिडेविट बनता है जो कि आपका नियुक्ति के लिए होता है, document verification के लिए होता है। आप तहसील में जाके बोलेंगे कि मेरा चयन हो गया है UP POLICE में, उसके लिए मुझे एफिडेविट चाहिए, तो वो बना बना के देते हैं, तो बनवा सकते हैं। लेकिन उससे पहले, बनवाने से पहले आप जहां आपका document verification हो वहां पर एक बार कंफर्म कर लें कि वहां मांग रहे हैं या नहीं। तो मांगेंगे तो आप तुरंत बनवा सकते हैं, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है, तुरंत बन जाता है आधे घंटे के अंदर। तो ये आपके हो गए document verification के लिए। अब बात करते हैं आपकी रनिंग के लिए। रनिंग आपको पता ही है, जैसा कि पुरुषों के लिए 4.8 किलोमीटर की रेस है जो कि आपको 25 मिनट में करनी है। फीमेल के लिए बात करें तो 2.48 किलोमीटर की रेस आपको 14 मिनट में तय करनी है। तो अधिकांश बच्चे क्या गलती करते हैं वो मैं बता दूं। रेस में जब आप दौड़ना शुरू करते हैं तो वहीं से आप एक राउंड गिनते हैं, ये गलती नहीं करनी है आपको। जब 400 मीटर का राउंड लगा के आ जाएं, क्योंकि आपको चौबीस बारह चक्कर लगाने हैं 25 मिनट में, तो आपको टारगेट लेके चलना है 24 मिनट में 12 चक्कर हो जाएं, तभी आपका हो पाएगा, तभी आपको पूरी रेस कर पाएंगे। तो जब आप 400 मीटर का एक राउंड दौड़ के आ जाए ना, उसके बाद एक राउंड गिना है, तभी तभी आपका एकदम सही काउंटिंग हो पाएगी। अभ्यर्थी क्या करते हैं, जहाँ से दौड़ना शुरू करते हैं वहीं से एक एक राउंड गिनते हैं, तो लास्ट में जब वो 12 गिनेंगे तो उनके 11 राउंड होंगे। ठीक है, इस बात को ध्यान रखें। और वेट की बात करें तो महिलाओं में लगभग आपका मिनिमम वेट 40 किलो होना चाहिए। अगर कम है तो अपना खा पी के उसको एकदम फिट कर लें, क्योंकि अभी आपके पास समय है। मिनिमम वेट महिला में 40 किलो हो होना चाहिए, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और रनिंग की प्रैक्टिस अभी से अब करते रहें, क्योंकि जब आपकी फिजिकल के लिए कट ऑफ आ जाएगी तो उसके बाद आपको फिजिकल के लिए समय नहीं दिया जाएगा, डायरेक्ट रनिंग होगी। तो रनिंग में आपको पता ही है, जिस प्रकार एसएससी जीडी में फेल बच्चे हो रहे हैं तो वैसी गलती ना करें, क्योंकि एसएससी जीडी में फिजिकल को लेकर सबसे अधिक बच्चे फेल हो रहे हैं। और अगर आप एग्जाम में अच्छे नंबर ले आए और फिजिकल में फेल हो गए तो भाई सिलेक्शन तो होगा ही नहीं। तो इसलिए अपनी मेहनत को बेकार ना जाने दें, अपने फिजिकल में अभी से जुट जाइए। आगे सर्दियों का मौसम होगा तो आप उसमें प्रैक्टिस भी कम कर पाएंगे, इसलिए अभी से प्रैक्टिस अच्छी कर लेंगे तो वो आपके फ्यूचर में काम आएगी। तो साथियों, ऐसी इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपको भर्ती से अपडेट इस चैनल के माध्यम से सभी मिलते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।